हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज मैं आपको kurti armhole और स्लीव कटिंग के कुछ ऐसे useful Tips and Tricks बताऊंगी जो आपके बहुत ही काम आएंगे, खासकर बिगनर्स के। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपनी कुर्ती कट करने के लिए ये फैब्रिक लिया है, जिसे मैंने फोर साइड फोल्ड करके इस तरीके से रख लिया है। इसका फ्रंट और बैक मैं एक साथ ही कट करूँगी, इसीलिए इसको मैंने डबल फोल्ड करके रख लिया है। ये हो गया एक, ये दो और ये डबल फोल्ड है फैब्रिक का, ये तीन और ये चार। इस तरीके से आपने फैब्रिक को फोल्ड करके रख लेना है। ये ओपन वाली साइड इस तरफ है और बंद वाली साइड मेरी तरफ। अब हम ऊपर की तरफ ना एक बिल्कुल सीधा मार्क करेंगे ताकि फैब्रिक हमारा यहाँ से बिल्कुल सीधा रहे। अब हम ऊपर वाली मार्किंग के ऊपर इंची टेप रखेंगे और नीचे की तरफ साढ़े सात इंच पे मार्क करेंगे। ये armhole और चेस्ट के लिए एक ही मार्क होता है, साढ़े सात इंच पे होता है नॉर्मल साइज़ के लिए। तो साढ़े सात इंच को हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। अब हम फिर से ऊपर की तरफ इंची टेप को रखेंगे और नीचे की तरफ कमर के लिए मार्क करेंगे पंद्रह इंच पे। ये पंद्रह इंच पे ही होता है कमर का जो मार्क होता है, इसको भी हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हम इंची टेप को ऊपर की तरफ रखेंगे और नीचे की तरफ हिप के लिए मार्क करेंगे बाईस इंच पे। तो नीचे की तरफ बाईस इंच पे आप ऐसे मार्क कर लें। तो अब हम ऊपर की तरफ ऐसे ही इंची टेप को रहने देंगे और नीचे जितनी भी हमें अपनी कुर्ती की लेंथ लेनी है उसे हम मार्क कर लेंगे। तो मुझे बयालीस इंच लेंथ रखनी है, बयालीस इंच को मैं ऐसे मार्क करूँगी। तो अब हम जो कटिंग करेंगे ना वो फोर्टी फोर इंचज़ पे करेंगे। दो इंच हमारे पास नीचे घेरे का फोल्डिंग का मार्जिन होगा। तो अब हम इसे भी सीधा सीधा मार्क कर लेते हैं। तो जो हमने बाईस इंच पे हिप का मार्क किया था ना, उसे भी हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे ये बात आपने ध्यान में रखनी है, अगर हमें नॉर्मल साइज़ की कुर्ती कट करनी है ना, मान लीजिए एक्सल साइज़ तक, तो उसके लिए आपने साढ़े सात इंच पे armhole और चेस्ट का मार्क करना है, पंद्रह इंच पे कमर का मार्क करना है और बाईस इंच पे हिप का मार्क करना है। तो अब मैं आपको तीरे का और armhole का एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, खासकर जो तीरा होता है ना वो मेन मार्क होता है। तीरे का कैसे वो मैं अभी आपको बताती हूँ। मान लीजिए अगर आपने फ्रंट से भी नेक डीप रखना है और बैक से भी डीप रखना है तो तीरा हमारा साढ़े छः इंच ही आएगा, चाहे जितना भी बड़ा साइज़ हो ले, ये ध्यान में रखें आप, साढ़े छः इंच। अगर हमें नेक आगे से भी डीप रखना है और पीछे से भी डीप रखना है तो हमें उसके लिए तीरा जो है वो साढ़े छः इंच ही लेना है। और अगर यहाँ पे आपने बैन नेक रखना है या शॉर्ट राउंड नेक रखना है या शॉर्ट कोई भी नेक रखना है या बोट नेक रखना है तो उसके लिए जो नॉर्मल साइज़ का तीरा होता है ना वो होता है साढ़े सात इंच, यानी कि पंद्रह इंच। वैसे बैन वाले या शॉर्ट नेक के लिए आपने जो तीरा लेना है ना वो आप नाप के भी ले सकते हो शोल्डर से शोल्डर तक, और जो नॉर्मल साइज़ के लिए होता है ना वो साढ़े सात इंच ही होता है, यानी कि पंद्रह इंच। पंद्रह इंच का हम आधा लेंगे क्योंकि हमने फैब्रिक को डबल फोल्ड करके रखा है। और नॉर्मल नेक के लिए तेरह इंच, उसका आधा लेंगे हम साढ़े छः इंच। तो मेरा जो नेक है वो आगे से भी डीप है और पीछे से भी डीप है, इसीलिए मैंने साढ़े छः इंच तीरा लिया है। तो ऊपर की तरफ हमने साढ़े छः इंच मार्क किया है ना, अब हमें जो नीचे की तरफ armhole के लिए मार्क करना होता है, फ्रंट armhole के लिए, वो हम आधा इंच कम लेते हैं। यानी कि अगर हमने ऊपर साढ़े छः इंच लिया है तो नीचे छः इंच लेंगे। अगर ऊपर हमें साढ़े सात लेना है तो नीचे की तरफ हम सात इंच पे मार्क करेंगे फ्रंट armhole के लिए। अब हम ये वाले मार्क को इस वाले मार्क से ऐसे मिला देंगे इस तरीके से। तीरे वाले मार्क को armhole वाले मार्क से मिला देंगे। अब हमने ये फ्रंट वाले armhole के लिए मार्क किया है ना, अब हमें यहाँ से आगे लगभग डेढ़ इंच, डेढ़ इंच पे यहाँ से मार्क करना है बैक के armhole के लिए इस तरीके से। तो जो बैक armhole होता है ना वो फ्रंट वाले armhole से डेढ़ इंच ज़्यादा होता है। तो ये वाले मार्क को हमने इस वाले मार्क से ऐसे ही मिला देना है इस तरीके से। तो ऐसे हमारा ये बैक का armhole मार्क हो गया और ये फ्रंट का armhole. अब हमने ना यहाँ से गोलाई देनी है नीचे से, तो इस तरीके से हम गोलाई देंगे यहाँ से नीचे की तरफ ऐसे ऐसे इसको डार्क कर लेते हैं। ये बैक के armhole की गोलाई होगी और यहाँ से हमने फ्रंट के armhole की गोलाई भी ऐसे ही देनी है। सेम गोलाई देनी होती है हमें इस तरीके से। तो ये armhole की तो हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब हमने इसी वाली मार्किंग के ऊपर रख के ना चेस्ट का मार्क करना है। सेम मार्किंग के ऊपर चेस्ट का मार्क होता है। तो यहाँ पे जो हमारे पास चेस्ट का साइज़ है वो है छत्तीस इंच रेडी। तो छत्तीस को हमने फोर पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा नौ इंच, क्योंकि हमने फोर साइड पे फैब्रिक रखा हुआ है ना फोल्ड करके, इस तरीके से हमने नौ इंच को यहाँ पे मार्क कर लेना है। तो अब हमें नीचे की तरफ कमर का मार्क करना है। कमर वाला जो मार्क है ना वो हमारे पास है रेडी साइज़ तीस इंच। तो तीस को हम अगर फोर पार्ट में डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा साढ़े सात इंच। तो साढ़े सात इंच को हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे। तो ऐसे ही हमने हिप का भी मार्क कर लेना है। तो हिप का भी जो साइज़ है वो छत्तीस इंच रेडी है, तो यहाँ पे मैं नौ इंच पे मार्क कर रही हूँ हिप का मार्क भी। अब हमने ना ये वाली मार्किंग को आपस में मिला देना है इस तरीके से। तो अब हमें इसी वाली मार्किंग के आगे से एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होता है। तो लगभग डेढ़ डेढ़ इंच का हम यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। इन फ्यूचर अगर हमें लूज़ करने की ज़रूरत पड़े तो हम ये वाले मार्जिन से आसानी से कुर्ती को लूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे ही हम यहाँ से भी एक्स्ट्रा मार्जिन को मार्क कर लेंगे। तो हिप तक हमारी ये सारी मार्किंग हो चुकी है। अब हम नीचे की तरफ कुर्ती के घेरे की तरफ चलते हैं। तो अब हमें नीचे की तरफ घेरा मार्क करना है। तो जो घेरा है ना वो भी मैं नौ इंच ही मार्क कर रही हूँ, बिल्कुल हिप के बराबर के साइज़ का। तो अब हमें हिप वाले मार्क को नीचे घेरे वाले मार्क से ऐसे मिला देना है।
तो यहाँ से भी हम एक्स्ट्रा मार्जिन को मार्क कर लेते हैं। तो ये हमारे पास स्लिट्स का फोल्डिंग का मार्जिन हो गया। तो ऐसे हमारी ये कुर्ती की मार्किंग हो चुकी है। तो अब मैं आपको बता दूं, जब हमने तीरा कट करना है ना तो बिल्कुल सीधा कट नहीं करना है। हमें तीरे को हमें एक पैर यहाँ से डाउन रखना होता है इस तरीके से। यहाँ से बिल्कुल सीधा आएगा, यहाँ से एक पैर डाउन हो जाएगा तीरा कटिंग करते वक्त। अगर आप तीरे की कटिंग इस तरीके से करेंगे आपका शोल्डर या तीरा जो है ना वो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और अगर आप Armhole को भी इसी तरीके से कट करोगे तो Armhole में भी कभी कोई झोल नहीं आएगा, कभी कोई खिंच नहीं आएगी, बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग आएगी आपकी कुर्ती की। तो यहाँ पे हम एक छोटा सा कट लगा लेते हैं कुर्ती के सेंटर में और अब हम अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट कर लेंगे। जब भी आपने कुर्ती के दोनों पार्ट्स एक साथ कट करने हैं ना तो आपने यहाँ पे ध्यान में रखना है, आपने सिर्फ बैक वाला ही Armhole कट करना है, फ्रंट वाला नहीं। तो यहाँ पे हम कुर्ती के दोनों पार्ट्स की एक साथ ही कटिंग कर रहे हैं। तो अब हम ना यहाँ पे छोटे छोटे कट्स लगा लेते हैं ताकि बैक और फ्रंट का बिल्कुल सेम सेम साइज़ आए। यहाँ पे कमर में कट लगाना है हमें, यहाँ हिप वाले मार्क पे कट लगाना है और एक कट ना हमें नीचे लेंथ पे भी लगाना है जहाँ तक हमें अपनी लेंथ रेडी करनी है। बस ऐसे छोटे छोटे ही कट लगाने हैं। अब हमें क्या करना है, ये बैक वाला Armhole तो हमने कट कर लिया था, अब हमें फ्रंट का भी Armhole कट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, फ्रंट का Armhole कट करने के लिए ना हम बैक वाली साइड को यहाँ से बाहर की तरफ निकाल देंगे इस तरीके से और फ्रंट को ऐसे सेट करके रख लेंगे, बिल्कुल बराबर सेट करके रखेंगे और यहाँ से ना अपनी मार्किंग के बिल्कुल साथ साथ Armhole की कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे फ्रंट का भी Armhole हमारा कट हो चुका है। तो ये कुर्ती की बैक साइड आ गई और ये इसकी फ्रंट साइड Armhole की कटिंग के साथ। तो अब हम इसे इकट्ठा कर देते हैं और अपनी स्लीव की कटिंग कर लेते हैं। तो अब हमने कुर्ती का तो Armhole कट कर लिया है, अब हमें स्लीव का भी Armhole बिल्कुल उसके बराबर उसके अकॉर्डिंग ही कट करना है ताकि दोनों बिल्कुल परफेक्ट चढ़े, कोई भी दिक्कत ना आए। तो स्लीव के Armhole का एक फार्मूला होता है जो अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो बाकी बचे फैब्रिक को ऐसे मैंने फोर साइड में फोल्ड करके रख लिया है, यानी कि ये दोनों स्लीव हमारी एक साथ ही कटेंगी। ये बंद वाली साइड है और ये ओपन वाली। अब हमने सबसे पहले क्या करना है, स्लीव की हमें लेंथ लेनी है, जितनी भी आपको स्लीव रेडी करनी है। तो ऊपर वाली साइड में ऐसे इंची टेप रखेंगे और नीचे वाली साइड में ना अपनी स्लीव की लेंथ को मार्क कर लेंगे। तो मैंने अपनी स्लीव की जो लेंथ है वो लगभग पंद्रह इंच रखनी है, तो पंद्रह इंच को मैं ऐसे मार्क कर लूँगी बिल्कुल सीधा सीधा।
अब ये जो नीचे हमारे पास मार्जिन बचा है ना, ये फोल्डिंग का मार्जिन है हमारे पास स्लीव का। तो अब हमें ऊपर से ना तीन इंच पे मार्क करना होता है स्लीव के Armhole के लिए। जो हमें गोलाई देनी होती है ना ऊपर से, उसका मार्क है ये। तो ये जो तीन इंच है ना, ये नॉर्मल साइज़ के लिए ही होता है। ये भी एक फार्मूला होता है, ये आपको ध्यान में रखना है कि आपने कितना डाउन लेना है यहाँ से। अब हमें यहाँ पे जो मार्क करना होता है ना स्लीव के Armhole के लिए, वो हमें बिल्कुल कुर्ती के बराबर लेना होता है। तो यहाँ पे जो हमारे पास चेस्ट का साइज़ होता है ना, रेडी साइज़, उसको हमने फाइव से डिवाइड करना होता है। यानी कि हमारे पास जो चेस्ट का साइज़ था कुर्ती का वो थर्टी सिक्स इंचज़ था। थर्टी सिक्स को हमने ना फाइव से डिवाइड करना है, जो भी हमारे पास आंसर आएगा उसको हमने यहाँ पे मार्क कर देना है। तो छत्तीस को फाइव से डिवाइड करने के बाद हमारे पास आंसर आता है सवा सात इंच। तो सवा सात इंच को हम ऐसे यहाँ पे मार्क कर देंगे, सात इंच दो पॉइंट। यहाँ पे जो भी आपके पास चेस्ट का साइज़ है उसको आपने फाइव से डिवाइड करना है, जो भी आपके पास आंसर आएगा उसको आपने यहाँ पे मार्क कर लेना है। तो जो चेस्ट का साइज़ लेना है ना, वो हमने लूजिंग डाल के यानी कि रेडी साइज़ को हमने फाइव से डिवाइड करना है। तो यहाँ पे हमारे पास जो चेस्ट का साइज़ था वो थर्टी थ्री इंचज़ था। थर्टी थ्री इंचज़ में हमने तीन इंच की लूजिंग डाली, हमारे पास थर्टी सिक्स इंचज़ रेडी साइज़ आ गया चेस्ट का। तो Armhole का मार्क हो गया ना हमारा। अब हमने क्या करना है, ऊपर से ऊपर से ना यहाँ से हमें अपनी मार्किंग तक गोलाई देनी है इस तरीके से, ऐसे। तो ये गोलाई होती है हमारी स्लीव की। अब हमने नीचे जितनी भी आपकी स्लीव की मोहरी है ना, जितनी भी आपने रेडी करनी है उसको मार्क कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे पाँच इंच स्लीव की मोहरी ले रही हूँ, पाँच इंच को मैं ऐसे मार्क कर लूँगी। अब हमने ये वाले मार्क को ना इस वाले मार्क से ऐसे मिला देना है। अगर आप ऐसे चेस्ट के साइज़ को फाइव से डिवाइड करके स्लीव के Armhole की मार्किंग करोगे ना, तो ये बिल्कुल आपकी परफेक्ट आएगी स्लीव कुर्ती के ऊपर। तो अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा मार्जिन को मार्क कर लेते हैं। तो ये एक्स्ट्रा मार्जिन हम इन फ्यूचर अगर हमें लूज़ करने की ज़रूरत पड़े तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी स्लीव की भी मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे। तो ये हमारी परफेक्ट स्लीव की कटिंग भी हो चुकी है। अब हमें यहाँ से ना इसका फ्रंट का Armhole कट करना है। जैसे हम कुर्ती में ज़्यादा कट करते हैं ना फ्रंट का Armhole, वैसे ही हमें स्लीव में भी कट करना होता है। तो उसके लिए हम दोनों स्लीव्स को इस तरीके से खोल लेंगे, दोनों स्लीव्स को बिल्कुल बराबर खोलेंगे। तो अब हमें यहाँ से ना एक साइड से हमें ऐसे यहाँ से हल्का सा डाउन, यानी कि आधा इंच यहाँ से हमें गोलाई देनी होती है इस तरीके से अपनी मार्किंग तक। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे।
तो ये हमारी दोनों स्लीव्स का फ्रंट का armhole भी कट हो गया है। तो ये हमारी कुर्ती की भी कटिंग हो चुकी है फ्रंट के armhole के साथ और ये हमारी स्लीव की भी कटिंग हो चुकी है। दोनों का armhole बिल्कुल परफेक्ट कटा है। अगर आप इस तरीके से अपने स्लीव के armhole और कुर्ती के armhole की कटिंग करेंगे तो दोनों को स्टिच करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, कोई भी झोल नहीं मारेगी स्लीव में आपकी। तो आई होप आपको मेरे ये armhole और स्लीव कटिंग के टिप्स अच्छे लगे होंगे। तो मेरी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.